हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 5.4 का Question number 10। तो Question number 10 क्या कहता है, investigate in the given figure the angle measure 30 degree. यहाँ पे ये हमारा एक फिगर दे रखा है और इसमें ये जो एंगल दे रखा है ये कितना दे रखा है, 30 डिग्री लिखा यहाँ पे है, लेकिन ये हमारा 30 डिग्री है। उसके बाद में कहता है look at the same figure through a magnifying glass. Magnifying glass क्या होता है हमारा, ऐसा ग्लास होता है जिसको हम अगर इस तरह से ऊपर नीचे करें तो ये हमारा फिगर बड़ा होता चला जाता है। फिर आगे कहता है does the angle becomes larger. तो यहाँ पे ये कह रहा है कि क्या ये एंगल लार्ज हो गया। अगर आपके पास मैग्नीफाइंग ग्लास हो, जिसको हम लेंस भी कहते हैं, उसको अगर हम इसके ऊपर रखें और इसको थोड़ा सा ऊपर रखें तो ये हमारा जो फिगर होता है ना वो बड़ा होता चला जाता है। तो यहाँ पे कह रहा है does the angle become larger, तो हाँ जो है वो एंगल लार्ज हो जाएगा। उसके बाद में कहता है does the size of the angle change, तो कह रहा है कि क्या उस एंगल का साइज चेंज हो जाएगा। पहली बात तो यह है कि अगर हम उस लेंस को इस तरह से ऊपर करें तो हमें फिगर लार्ज दिखेगा, लेकिन हम उसको मेज़र नहीं कर पाएंगे, तो मेज़र करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन यहाँ पे ये चीज़ याद रखेंगे कि अगर हमारा कोई भी एंगल चाहे कितना ही छोटा हो, ठीक है, अगर ये हमारा जैसे ये अगर हमने मान लिया कि ये 30 डिग्री है, तो अगर हम इसको बड़ा कर देते हैं इस तरह से, तब भी ये हमारा 30 डिग्री ही रहेगा। और इसका करने का आसान तरीका ये है कि हम एक मोबाइल में एंगल की इमेज ले लेते हैं, यानी कि इसी की फ़ोटो खींच लेते हैं और फिर इसको हम क्या करते हैं, जूम इन करते चले जाते हैं। तो हम उसको जब जूम इन करते चले जाएंगे तब भी वो हमारा 30 डिग्री ही रहेगा। तो ये हमारा इन्वेस्टिगेशन है और हमारा इसमें क्या पता चलता है कि एंगल का अगर साइज हम मैग्नीफाई ग्लास से लार्ज भी कर दें तब भी एंगल का जो मेजरमेंट होगा वो हमारा सेम रहेगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।